Mahendra Singh Dhoni ji की एक फ़ोटो बहुत नेट पे वायरल है जिसमें उन्होंने आर्मी की यूनिफॉर्म पहन रखी है और मरून कलर की बैरेट, मरून कलर की वो कैप पहन रखी है। तो अक्सर डिफेंस एस्पिरेंट्स मुझसे पूछते हैं कि क्या सर महेंद्र सिंह धोनी पैरास के एक पार्ट हैं? डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सबका trishul defence academy के Youtube चैनल पे। आज मैं अभिनव मेहरोत्रा बात करूंगा, क्या महेंद्र सिंह धोनी पैरास रेजिमेंट में है? तो कहानी कुछ 2011 की है जब भारतीय क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप जीत के वापस आया था। इंडियन आर्मी ने ऑनररी लेफ्टिनेंट कर्नल की रैंक महेंद्र सिंह धोनी जी को ऑफर की थी, जो धोनी जी ने तुरंत एक्सेप्ट की। टेरिटोरियल आर्मी के तहत ये honorary rank Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी यूथ आइकन्स को दे सकते हैं। ये पहली बार ऐसा नहीं है कि किसी क्रिकेटर को ऑनररी रैंक ऑफर की गई है। पहले सचिन तेंदुलकर को ऑनररी ग्रुप कैप्टन की रैंक ऑफर की गई थी, उससे पहले कपिल देव को ऑनररी कैप्टन की भी रैंक ऑफर की गई थी। डिफेंस एस्पिरेंट्स, हर यूनिट के पास अपनी एक टीए की रेजिमेंट होती है। महेंद्र सिंह धोनी जी ने भी 106 टेरिटोरियल आर्मी के तहत पैरास ज्वाइन की थी और ना ही ज्वाइन की बल्कि एक महीने पैरास में सर्व भी किया हुआ है। जी डिफेंस एस्पिरेंट्स, महेंद्र सिंह धोनी जी ने पैराज में सर्व किया है और हर साल वो एक महीने दो महीने depending upon the requirement paras regiment में काम करेंगे, being a part of territorial army. Defence aspirants, territorial army अक्सर यूथ आइकन्स को एंगेज करता है और उन्हें ऑनररी रैंक ऑफर करता है ताकि इन यूथ आइकन्स को देख के आप जैसे युवा फौज की तरफ आकर्षित हो। डिफेंस एस्पिरेंट्स, ये आर्मी, एयरफोर्स, नेवी का तरीका है यूथ्स को इनवाइट करने का। टेरिटोरियल आर्मी हर एक यूनिट, हर एक रेजिमेंट में एक रेजिमेंट टेरिटोरियल आर्मी की बनाई गई है ताकि अगर कभी वॉर लाइक सिचुएशन हो तो टेरिटोरियल आर्मी को सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस की तरीके से एक्टिव कर दिया जाए। 1962 इंडो चाइना वॉर के बाद ये टेरिटोरियल आर्मी का कॉन्सेप्ट आर्मी में आया और आज तक अप्रैल मई के महीने में टेरिटोरियल आर्मी के फॉर्म्स आते हैं जिनका इम्तिहान सितंबर में होता है। डिफेंस एस्पिरेंट्स, आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, टेरिटोरियल आर्मी एक्स सर्विसमैन के लिए भी आता है, टेरिटोरियल आर्मी सिविलियंस के लिए भी आता है और सन 2022 से टेरिटोरियल आर्मी की रिक्वायरमेंट अब फीमेल्स के लिए भी वैकेंसीज आ गई हैं। तो अगर आप टिल the age of 42 आप टेरिटोरियल आर्मी को सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपकी सारी एंट्रीज खत्म हो गई हैं, NDA, CDS, AFCAT, तो टीए एक ऐसी एंट्री है जिसके साथ आप देश की सेवा भी कर सकते हैं और अपने काम भी कर सकते हैं जैसे महेंद्र सिंह धोनी जी कर रहे हैं। आशा करता हूं कि यह वीडियो पसंद आई हो। बने रहिएगा trishul defence academy के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू, जय हिंद।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें trishul defence academy.